हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, शिक्षा भर्ती से जुड़ी कोई भी अपडेट हो मैं आपके पास जरूर लाता हूं। तो दोस्तों, बिहार पटना से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। जैसे आप देख रहे हैं, शिक्षक भर्ती का दूसरा चरण, ऑनलाइन आवेदन 10 से होंगे। एक दशमलव बीस लाख पद के लिए परीक्षा एक ही दिन, यानी कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, एक ही दिन परीक्षा होनी है। रजिस्ट्रेशन आज से। यहाँ पर एक प्रश्न उठता है, क्या बिहार के बाहर के जो आवेदक हैं वो आवेदन कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? तो यहाँ पर आप देखें, जो एक्सपर्ट हैं उनसे जब सवाल पूछा गया कि बिहार के बाहर के भी अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकेंगे, तो उन्होंने कहा कि हाँ, आवेदन के लिए बिहार का स्थायी निवासी होने की अनिवार्यता नहीं है। फिर से रिपीट करूंगा, उन्होंने कहा हाँ, आवेदन के लिए बिहार का स्थायी निवासी होने की अनिवार्यता नहीं है, दूसरे राज्य के अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं। दूसरे राज्य के किसी भी वर्ग के अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, वे अनारक्षित कोटे में होंगे, यानी कि सामान्य वर्ग में वो आवेदन कर सकते हैं। अच्छे खासे पद आए हुए हैं दोस्तों, एक दशमलव बीस लाख। अब पूरी अपडेट हम देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि शनिवार की शिक्षक नियुक्ति के द्वितीय चरण की घोषणा की। शिक्षक भर्ती परीक्षा के आवेदन लेने से लेकर रिजल्ट निकालने तक की प्रक्रिया साठ दिनों में पूरी हो जाए। कक्षा छः से बारह तक उनहत्तर हज़ार सात सौ छः शिक्षक और यहाँ पर देखेंगे तो पिछड़ा व अति पिछड़ा कल्याण वर्ग के स्कूलों के लिए नौ सौ सोलह शिक्षकों की vacancy जारी की गई है। तो अच्छी खासी vacancy है दोस्तों। प्रथम चरण के शिक्षक भर्ती परीक्षा में उच्च और उच्च माध्यमिक शिक्षक में लगभग पचास हज़ार रिक्त रह गए पद में इसमें जोड़े जाएंगे, तो कुल पद लगभग एक लाख बीस हज़ार हो जाएंगे। तो एक लाख बीस हज़ार पदों पर यह भर्ती निकाली जा रही है। पाँच नवंबर से रजिस्ट्रेशन एवं शुल्क भुगतान की शुरुआत होगी। ऑनलाइन आवेदन दस नवंबर से शुरू होगा और अंतिम तिथि पच्चीस नवंबर है। परीक्षा सात से दस दिसंबर तक होगी। इकतीस दिसंबर तक रिजल्ट जारी करने का लक्ष्य रखा गया है। कक्षा छः से बारह तक के शिक्षक और पिछड़ा व अति पिछड़ा वर्ग के कल्याण विभाग के शिक्षकों के लिए परीक्षा एक साथ होगी। प्रधान अध्यापक पद के लिए अलग से परीक्षा होगी। प्रधान अध्यापक के लिए एनसीटीई की अनिवार्यता नहीं होगी। यहाँ पर आप देखेंगे तो परीक्षाओं के नियमों में हुए पांच बड़े बदलाव। पहले चरण में अभ्यर्थी को शिकायत के बाद दूसरे चरण की परीक्षा दो नहीं एक ही दिन होगी। ठीक है, भाषा के पेपर तीस प्रश्न के होंगे, इनमें से आठ प्रश्न अंग्रेजी से और बाईस प्रश्न हिंदी से होंगे। क्वालिफाई के लिए नौ नंबर लाना जरूरी है। द्वितीय चरण में किसी भी योग्यता व्यवहार के लिए अभ्यर्थी को मौका नहीं दिया जाएगा। विषय कॉम्बिनेशन चुनने में गलती करने पर दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा, तो विषय जरूर कॉम्बिनेशन के हिसाब से चुने दोस्तों।
भाषा का पेपर क्वालिफाई रहेगा भाग दो में, जब होगा तब भाग तीन के अंकों के आधार पर मेरिट बनाई जाएगी। ठीक है, तो मान लो कि भाग दो के अंक में जब टाई हो जाएगा तो भाग तीन के अंकों के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। यह भी टाई हुआ तो भाषा के अंक के आधार पर बनेगा। अब यहाँ पर जो अपडेट दी गई है, जो सवाल पूछे गए हैं एक्सपर्ट से, उन्होंने कहा है, पहला तो सवाल यही था कि बिहार के बाहर के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि हाँ कर सकते हैं, लेकिन सामान्य वर्ग में। पिछली बार की तुलना में आवेदकों की संख्या बढ़ेगी। पिछली बार आठ दशमलव पचास लाख से अधिक अभ्यर्थी आवेदन किए थे, इस बार संख्या और अधिक बढ़ने की संभावना है। खासकर कक्षा नौ से बारह तक शिक्षक के लिए आवेदक बढ़ेंगे, क्योंकि पिछले दिन एनसीटीई के रिजल्ट जारी होने से पात्र अभ्यर्थी की संख्या बढ़ी थी। फर्जी और गलत अभ्यर्थी चयनित नहीं हो सकते, तैयारी किया है। इस विषय में उन्होंने कहा कि तीन स्तर पर रिजल्ट घोषित होगा, जांच के साथ document verification और फिर जब नियुक्ति हो जाएगी तो उनका बायोमेट्रिक से मिलान किया जाएगा। मान लीजिए अजय से अपने फोटो बायोमेट्रिक के साथ परीक्षा देकर सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन भी करा लिया, लेकिन स्कूल में ज्वाइन होने के लिए ऐसी स्थिति में फिर से विजय का बायोमेट्रिक के आधार पर पकड़ा जाएगा। एक और सवाल पूछा गया दोस्तों कि पिछली बार आरोप लगे थे कि महिला वाले शिफ्ट में प्रश्न हल्के पूछे गए जबकि पुरुष वाले शिफ्ट में कठिन, तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, दरअसल सभी अभ्यर्थियों को अपना प्रश्न कठिन और दूसरे के प्रश्न हल्के लगते हैं, यह मानव गुण है। महिला अभ्यर्थी कक्षा एक से आठ तक पचास प्रतिशत आरक्षण है, जबकि अन्य कोटे में पैंतीस प्रतिशत आरक्षण है। ऐसे में महिला अभ्यर्थियों की चयन कम अंक पर भी हो जाता है। तो महिला वर्ग है उनका कम अंक पर भी चयन हो जाता है क्योंकि उन्हें जो है रिजर्वेशन है। तो पूरी अपडेट आपके सामने है दोस्तों, एक अच्छा मौका है क्योंकि यहाँ पर जो बिहार से बाहर के अभ्यर्थी हैं वो भी आवेदन कर पाएंगे। फिर भी आवेदन करने से पहले इसका नोटिफिकेशन जरूर ध्यान से पढ़ लें दोस्तों, उसी के बाद आप आवेदन करें जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। इससे जुड़ी और कोई आपको सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं नेक्स्ट वीडियो में उन्हें हल करने का पूरा प्रयास करूंगा। ये वीडियो सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए दिल से धन्यवाद।